बस नहीं चल रही हैं, ट्रक नहीं चल रहे हैं और तमाम गाडियों के पहिए एक तरीके से थम गए हैं इसको लेकर लोगों को बहुत परिशानी हो रही है, खासकर मैलाओं, बच्चों को बहुत दिक्कत पेशारी है बस चल नहीं रही है, यहाँ आइस बीटे से खाने की, लामा घड़ा ते निगला हूँ, बस नहीं मिल रही है रात में हमें कैसे घर कुछे रही है, काम करना भी जोगी है, आम नहीं मिल रही है, यहाँ बस बन होने सारे हैं, बहुत भरिशानी हुई है कुछ महिलाएं में हमारे साथ में मौझूद हैं, उन से जरा पूछते हैं, क्या दिक्कत आ रही है हम लोग सुबह से बेट कर रहे हैं, हम लोग राज़्टोर से आए हम लोग बरानी कमना भी जो बेट कर रहे हैं, इसके बात यहाँ बस यहाँ बस नहीं चलेंगे कि आए हम कैसे देंगे हैं, मतर आम कैसे देंगी है दो अब ही कोई बेवस्ता बना रहे हैं, इसके आद टैंपके अज़िए एवगराओं को अब हो बर्दा क्वारण पर नहीं चाहत दो जान काई चाहता है प्राइट गाड़ी नहीं चल रही है। प्राइवेट कैप वाले गाड़ी नहीं चल आई तब क्या करेंगे है। मैडम पिकत पेश आ रही है। आप कफसे बैठे है। तो यह एक समस्या और भी आपर लोग बैठे हैं। पूरा सामन रखा हुओ है। देखिए। कहीं घंटों से इंतजार कर रहे हैं। लेकिन गाड़ी नहीं मिल रही है। गाड़ी नहीं मिल रही है। कहां जाना है। यह एक ही परिवार के लोग है। लेकिन अभी तक इनको गाड़ी आपर मिल नहीं रही है। और भी लोग हैं उनसे बात करते हैं। कहां जाना है। गाड़ी नहीं मिल रही है। तो यह दिक्कत है इस बीटी की तमाम बसे हैं। यह से पूरे मध्यप्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में जाती है। आप देखिए कोई बोलना है प्राइवेट केफ करेंगे, कोई बोलना है बाइक से जाएंगे। तो यह बहुत ज्यादा दिक्कत पेश आ रही है। तो यह बसे चल नहीं रही है। सब के पई यह धने हुएं। अब देखना यह है कि सरकार तक इनकी बार पुफ़ती है। और सरकार का कुछ इस पर अमल करती है। बल्टा कि अम लोगों को रहात मिलती है। तो तमाम लोगों परिशाल लग रहे हैं। बेखाल लग रहे हैं।